तो ये थी इसकी ट्रिक। ट्रिक को अप्लाई करें और trigonometric फंक्शन की डेरिवेटिव को आसानी से याद करें। आज हम आपसे trigonometry फंक्शन की जो डेरिवेटिव हैं उनकी जो आसान ट्रिक है वो शेयर करेंगे। इस ट्रिक को समझने के बाद आपको ये जो trigonometric फंक्शन है इनके डेरिवेटिव क्या हैं वो आप आसानी से लिख सकते हैं। इसके लिए आपको दो स्टेप याद रखने होंगे। एक स्टेप के जहाँ भी trigonometric फंक्शन के साथ सी है उसके आगे आप डेरिवेटिव में माइनस लगा दें। तो जैसे यहाँ पे कॉस है तो यहाँ पे हम माइनस लगा लेते हैं, और उसके बाद सी हमारे पास इस कॉट में है तो इस पे भी हम माइनस और यहाँ पे भी हम माइनस, तो इनके डेरिवेटिव में माइनस तो लाजमी आएगा। एक आपकी ट्रिक ये हो गई कि जिस भी फंक्शन के साथ सी होगा उसके डेरिवेटिव में माइनस लगा देनी है। और उसके बाद कॉस एक्स और साइन एक्स का जो डेरिवेटिव है वो आपको याद रखना होगा। वो क्या है, कॉस एक्स का डेरिवेटिव साइन एक्स और साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स। तो ये आपस में इनवर्स हैं, इनका डेरिवेटिव आपको याद रखना होगा। उसके बाद जो ट्रिक है वो इन चारों पे इस्तेमाल होगी और जिनका डेरिवेटिव याद करना थोड़ा मुश्किल भी है तो इसलिए हम इस ट्रिक के ज़रिए आपको ये डेरिवेटिव आसान करके समझाते हैं। तो इसके लिए पहले यहाँ पे जो आपके पास बॉक्सेस हमने शो करवाए हैं इनमें हमें जो लिखना है उसको याद रखें। तो ऊपर आपको सिंपल एस, एस और टी लिखना है और नीचे वाले कॉलम में सी, सी और सी लिखना है। तो इनका हम एब्रीवेशन भी ले लेते हैं, sec, sec, tangent, cosec, cosec, cot, क्योंकि हम सिर्फ इन चारों पे ले रहे हैं तो हम इनका ही नाम इसमें इस्तेमाल करेंगे। तो अब देखें, अगर हम सेक एक्स का डेरिवेटिव लेते हैं तो सिंपल क्या करेंगे, यहाँ पे एक एस को छुपा लेंगे, मतलब एक सेक हम छुपा लेंगे, बाकी जो दोनों हैं उनको लिख लेंगे। तो हमारे पास इसका डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, सेक एक्स टेन एक्स। और अगर हम कोसेक एक्स का डेरिवेटिव लेते हैं तो कोसेक एक्स में क्या करेंगे, कोसेक हमारे पास क्या है नीचे वाले कॉलम में, तो हम इस एक कोसेक, तो हम एक, एक सी को छुपा लेंगे और ये हमारे पास कोसेक है और ये कोट है, दोनों साथ में आ जाएंगे कोसेक और कॉट एक्स। तो इसके साथ भी एक्स लिख लें। अब कॉट एक्स का डेरिवेटिव ले रहे हैं तो कॉट वाले को हम छुपा देंगे, बाकी हमारे पास क्या है, दोनों कोसेक हैं तो इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे, हमें क्या मिलेगा, कोसेक स्क्वायर एक्स। और उसके बाद टेंजेंट पे आ जाएं तो टेंजेंट वाले कॉलम को छुपा लें, बाकी ये दोनों जो हैं सेक एक्स, तो सेक सेक से मल्टीप्लाई होगा सेक स्क्वायर और एक्स है तो एक्स आ जाएगा। तो ये थी इसकी ट्रिक। ट्रिक को अप्लाई करें और trigonometric फंक्शन की डेरिवेटिव को आसानी से याद करें। इस ट्रिक के हवाले से जो भी आपके कमेंट्स हैं वो लाजमी कमेंट में बताएं ताकि हम जान सकें कि आपको इस ट्रिक से कितना फ़ायदा हुआ।